आंगनबाड़ी सेविका सह पोषण सखी कर्मचारी संघ की राज्य स्तरीय बैठक रविवार को झंडा मैदान में संपन्न हुई। बैठक में धनबाद, Giridih, कोडरमा एवं चतरा जिले की पोषण सखियों ने भाग लिया। बैठक में अतिथि के रूप में कर्मचारी महासंघ के अशोक कुमार सिंह नयन, अमर किशोर प्रसाद, देवंती देवी, रेखा मंडल, प्रयाग प्रसाद यादव, बीरबल रवानी, ताहिर हुसैन, नीरज कुमार, भजन साव आदि शामिल थे। बैठक में कुल 8 प्रस्तावों पर विस्तार से चर्चा की गई। साथ ही अपनी मांगों की प्राप्ति के लिए आंदोलन की योजना भी बनाई गई। बताया गया कि बैठक के दौरान एक राज्य स्तरीय तदक कमेटी का गठन भी किया गया, जिसमें प्रदेश अध्यक्ष सोनी कुमारी को बनाया गया। वहीं प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष की जिम्मेवारी शिवावती कुमारी को सौंपी गई। वहीं उपाध्यक्ष का भार संयुक्त रूप से धनबाद की मंजू कुमारी, Giridih की रजिया खातून, सावित्री कुमारी, कोडरमा की मीना केसरी और चतरा की नीतू कुमारी को दिया गया। इधर प्रदेश महासचिव की जिम्मेवारी धनबाद की पार्वती सोरेन को सौंपी गई। कमेटी में मुख्य संरक्षक अशोक कुमार सिंह बनाए गए। कमेटी में पदाधिकारियों के निर्वाचन के बाद सभी का माला पहनाकर गर्मजोशी से स्वागत किया गया।
झारखंड राज्य में आंगनबाड़ी केंद्रों में कार्य करने वाली पोषण सखी, जिनकी संख्या इस प्रदेश में लगभग 15,000 है, उनके राज्य कमेटी के गठन को लेकर आज यहाँ बैठक की जा रही है, जिसमें सभी लगभग जिलों से हमारे उनके प्रतिनिधि पहुँचे हैं। बैठक और राज्य कमेटी गठन करने के पीछे मंशा स्पष्ट है कि झारखंड सरकार इनकी बहाली करने के बाद इनको भूल चुकी है। अभी हाल में ही देख रहे हैं कि जो भी स्टेटमेंट आ रहा है उस स्टेटमेंट में सेविका सहायिका की ही चर्चा हो रही है, उसमें पोषण सखी की चर्चा नहीं है। जबकि 2018 में 2019 में जो संयुक्त मोर्चा के नेतृत्व में संघर्ष हुआ, आंदोलन हुआ, हड़तालें हुई और उस हड़ताल में जो समझौता हुआ, लिखित रूप में समझौता हुआ, उसमें पोषण सखी की भी चर्चा है कि उनकी नियमावली बनाई जाएगी, उनके मानदेय बढ़ोतरी पर विचार किया जाएगा, उनके अवकाश की सुविधा दी जाएगी, उन्हें बीमा किया जाएगा। लेकिन तमाम वो कागज में ही लिखी हुई रह गई, आज तक लागू नहीं हुआ। बाध्य होकर जो आक्रोश इनके दिलों में है सरकार के प्रति, उसको लेकर आज यहाँ पर बैठक हो रही है। और यह बताना चाहते हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में लाना चाहते हैं कि जब 2019 में आंदोलन हुई थी तो तत्कालीन विपक्ष के नेता के हैसियत से आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री जी आमंत्रित किए गए थे। उन्होंने घोषणा किया था, माननीय वित्त मंत्री जी ने घोषणा किया था कि हमारी सरकार बनने पर आपके साथ न्याय होगा, आपको आंदोलन पर जाना नहीं पड़ेगा। लेकिन अब यह तो साफ हो चुके हैं वर्तमान सरकार से। लेकिन हम इस सरकार से अपेक्षा करते हैं कि जो सरकार ने पूर्व में घोषणा किया था, पोषण सखी के बारे में लिखित एग्रीमेंट किया था, उन तमाम बिंदुओं पर गौर करके इनको लागू करेगी, अन्यथा यह राज्य कमेटी आगामी आंदोलन पर जाने के लिए बाध्य होगी, जिसकी सारी जवाबदेही झारखंड सरकार की होगी।